Hi friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Butterscotch ice cream का रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। आप इसको ना ही इसमें हमने कोई Whipping Cream का यूज किया है, ना ही कोई इलेक्ट्रिक बीटर का यूज किया है और ना ही कंडेंस Milk का यूज किया। इसके बगैर भी आप बहुत ही क्रीमी टेस्टी ice cream घर में बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको फटाफट बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एक litter दूध को पहले ही उबाल दिया है और ये दूध पूरी तरीक़ा से अब ठंडा हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हाफ कप milk powder, साथ ही इसमें जाकर दो चम्मच Custard powder। इन सारे चीज़ों को पहले हम क्या करेंगे ना, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ना हम अपने गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस पाँच से सात मिनट में ये icecream आपका रेडी हो जाएगा। देखिए इसको पकाते वक्त थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो यहाँ पे हमने वन बाई थर्ड कप चीनी यूज किया है। मीठा आप अपने अंदाज से इसमें यूज कर सकते हैं, लेकिन इस एक litter दूध के लिए इतना चीनी परफेक्ट है। यहाँ पे देखिए एकदम गाढ़ा हो गया है। अब हम अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारे मिक्सचर को एक बॉल में हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अब हम क्या करेंगे ना, इसको कम से कम दो से तीन घंटा के लिए फ्रिज में रख देंगे जब तक ये पूरी तरीक़ा से ठंडा हो जाए। जब तक ये मिक्सचर ठंडा हो रहा है ना, हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन बाई थर्ड कप चीनी ले लिया। इसको अच्छे से कैरमलाइज होने देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखिए चीनी हल्का से ये पिघल गया। इसमें अब हम डाल देंगे एक चम्मच Butter. इसको भी चीनी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये सारे चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, उसके बाद हम डाल देंगे इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो हमने यहाँ पे काजू और बादाम को ना छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। लगभग आठ से नौ काजू और उतना ही बादाम हमने यूज किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से हम पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना, एक से दो मिनट पकाएंगे। देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है ना। अब हम इसको निकाल के एक Butter पेपर पे डाल देंगे, या आप कोई थाली में भी ना तेल लगा के उसमें डाल सकते हैं, ईजिली निकल जाएगा, ही बहुत ही अच्छा से सेट हो जाता है। सारे चीज़ को डाल देने के बाद ना Butter पेपर पर आप डालें ना, इसको फैलाने का ज़रूरत नहीं है, अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए लगभग तीन घंटा के बाद हमने ये दूध फ्रिज से निकाल लिया है। ये पूरी तरीक़ा से देखिए ठंडा भी हो गया और अच्छा से जम भी गया है। अब चलिए हम इसको, ये जो ग्राइंडर जार है ना, इसको भी हमने फ्रीजर में रखा था लगभग एक घंटा के लिए, पूरी तरीक़ा से ठंडा हो गया है। आज हम इससे बनाएंगे। अगर आप हमारे पास कोई भी Machine नहीं है ना, तो हम इससे बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी icecream बनके रेडी होगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए हमने कोई Whipping Cream का यूज नहीं किया, हमने ये अमूल क्रीम लिया हुआ है। इसको भी हम आज इससे बनाएंगे icecream. इसको भी हमने ना एक घंटा के लिए फ्रिज में रख दिया था, ये भी पूरी तरीक़ा से ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि आधा इसमें डाल देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है ना, एक बार नहीं हम इसको ग्राइंड कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे डाल देंगे आधा ये क्रीम को एक साथ, फिर दूसरे जब बैच में हम पीसेंगे उसमें आधा क्रीम हम ऐड करेंगे। इस तरीके से करके हम ना फुल स्पीड पर इसको चलाएंगे, एक से डेढ़ मिनट के लिए चलाएंगे। बहुत ही फ्लफी icecream बन के रेडी होगा। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम फूला हुआ क्रीमी क्रीमी हमारा icecream. देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको एक अलग से बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और फिर इस ग्राइंडर जार में ना हम दूसरा बैच को भी पीस लेंगे। दूसरा बैच इसमें हमने डाल दिया है। साथ ही हम जो ये क्रीम लिए थे ना, इसका जो ये पानी वाला हिस्सा है इसको हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ ये जो क्रीम है ना थिक, इसका ही हम ऐड करेंगे, पानी वाला नहीं डालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून Vanilla Essence. अगर आपके पास ये वाला Vanilla Essence नहीं है ना तो कोई बात नहीं है, हमने यहाँ पर जो Custard powder यूज किया था ना वो भी वनीला फ्लेवर का है, उससे भी हम इसको बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसको भी हम उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये जो हम ड्राई फ्रूट को बना के रखे थे ना, इसको पहले हम क्या करेंगे, हाथों से ही छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। बहुत ही आसानी से टूट जाता है और ये अच्छा से सेट भी हो गया है। इसको पहले ही हमने निकाल दिया था। इसको हाथों से ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद ना इसी पेपर को हम फिर इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फिर हमने जो रोटी बनाने वाला ये जो बेलन होता है ना उसको ले लिया है। इसको हम अच्छे से पिटाई कर देंगे, मतलब हल्के हाथों से पीटेंगे। इसको आप ग्राइंडर में बिल्कुल ना पीसे, इसका हमें महीन पाउडर नहीं बनाना, बस छोटे-छोटे टुकड़े करना है। देखिए यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े हो गया है ना, इसमें कोई भी अगर एक दो बड़े टुकड़े रह गए तो इसको हम हाथों से ऐसे तोड़ लेंगे। अब हम क्या करते हैं, इसको अलग से एक बर्तन में डाल देते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारे क्रीम जो सॉरी हमारा icecream का जो ये बैटर है ना अच्छे से फ्लफी बन गया है। अब इसमें हम जो ये बना के रखे ना ड्राई फ्रूट्स को इसमें ऐड कर देंगे। पूरा ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा हम बचा लेंगे, इसको ऊपर से हम डालेंगे। यहाँ पे हमने थोड़ा सा देखिए बचा लिया है। अब इसको हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी icecream बनके रेडी होगा फ्रेंड्स। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और इसको बनाना बहुत ही आसान है। अब हम क्या करेंगे, कोई भी लंच बॉक्स ले लेंगे या कंटेनर ले लेंगे, आपके पास जो भी हो ना आप उसको ले लें। यहाँ पे हमने एक एयर टाइट लंच बॉक्स है उसको हमने ले लिया है। अब इसमें हम ना सारे ये icecream का जो बैटर है इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। अगर आपका कंटेनर एयर टाइट नहीं है ना तो इसके ऊपर आप कोई भी एल्युमिनियम फॉल से जो दूध का पैकेट हमने फाड़ा था ना उसको ही आप इसमें लगा सकते हैं। अच्छे से उस पॉकेट को धो दीजिए, फिर सुखा दीजिए और इसमें आप डाल सकते हैं। फिर हमने क्या किया है ना, ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स का ये मिक्सचर जो हमने बना के रखा था डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़े से कटी हुई पिस्ते। ये सब ना फ्रेंड्स जो पिस्ता ये सब सारी चीज़ें ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डालें और ना डालना चाहे ना डालें, लेकिन इससे देखने में ना icecream बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
सारे चीज़ डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसका ढक्कन को बंद कर देंगे। ये एयर टाइट है ना, तो हमने यहाँ पर कोई भी एल्युमिनियम फॉल्स या प्लास्टिक यूज नहीं किया है। इसको ऐसे ही बंद कर देंगे। लगभग इसको आठ से नौ घंटे के लिए ओवरनाइट के लिए इसको फ्रीजर में रख देंगे। देखिए हम आपको अगले दिन ही दिखा रहे हैं क्योंकि icecream बनाते बनाते बहुत लेट हो गया था, लगभग दो से तीन बज गए थे, तो हम आपको नेक्स्ट डे दिखा रहे हैं। बहुत ही अच्छा से सेट हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना, एक नाइफ की मदद से चारों किनारों से ऐसे कर कट कर देंगे। फ्रेंड्स अगर आपके पास टाइम है ना तो इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही बाहर छोड़ दे, ये अपने आप अच्छे से इजीली निकल जाएगा। लेकिन अगर आपको हमारे जैसा सब्र नहीं है ना तो बस ऐसे नाइफ से करके देखिए प्लेट में हमने निकाल दिया है। अब आप चाहे तो इसको ऐसे पीसेस कट करके खाएं या फिर आप इसको icecream स्कूप से अच्छे से कट करके किसी बाउल में डाल के खाएं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी icecream बन के रेडी हुआ फ्रेंड्स, एकदम क्रीमी सा टेक्सचर आया हुआ है। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।